शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अपने कौन से सीचा उसकी जान कैसे ले सकती हूँ न मैं मेरे बेटे को छोट नहीं पहुचा सकती कितनी चोट लग गई है तुम्हें अब है यह पखवाँ दर तो नहीं हो रहा है अमी छोटी सी चोट है ऐसी चोट तो कितनी बाद लगी है मुझे पहले कभी आप ऐसे हड़ अखिर बाद क्या है अच्छा तुम्हें अपनी मा का प्यार हट बड़ा हट लग रहा है अरे तुम्हारे एक छीक से हमारा दिल घपराने लगता है तुम्हें पता है ना कि अब तुम्हें हर फिक्र याद दिलाने पड़ेगी अब है मामी मैं तो बस इसलिए पूछ रहा था अदि याonा रो रही थी तो आकहर हुआ क्या है पाप चलिए आपरी बता दीजिए आखेर बात क्या है अँम्हें असगी अजीजीर सा भाताओ क्यों और आ है अगर दोनों के बीच चल क्या रहा है कोई मुझे कुछ पता भी नहीं रहे अगर अगर आप इस तरह से रोएंगी और ऐसे डरेंगी तो अभे के सवाल तो कभी खतम ही नहीं होंगे ना अनुजी हम क्या करें आपी बताईए अनुजी अनुजी वो हुरत वापस हमारी संदेगी में क्यों आई है वो क्या चाहती है अबसे तो सिर्फ इतना चाहती थी कि एक बर अपने बेटे को मिल लू अपने इस बुरे वक्त में अपने अच्छे दिनों की एक जलक देख लू पर देखो ना किसमत ने मुझे मेरे बेटे से मिला दिया मेरा बेटा अबे और देखो किसमत भी यही चाहती है कि मैं अपनी आखरे साथ अपने बेटे के साथ मेता हूँ मुझे तभी मुख देने लेगी कि ये गलत है जनव देने वाली मा का हक नहीं अपने बेटे के साथ रहने का उसका कोई हक नहीं बनता हमारे बेटे के तरफ आख उठा के भी देखने का जब उसने कभी हमारे बेटे के बारे में अच्छा सोचा ही नहीं तो अब उसका हमारे बेटे के आस पास भी फटकने का सवाल ही नहीं उठता पर अनुची को गलत मत समझ रहा उनकी कोई गलती नहीं है लोट तनुजा की भी कोई गलती नहीं है उसने देखे शुदा मां की तरह बाला ना भेको किसी की भी कोई गलती नहीं है बसा अलाद की गरती है अलाद वह नहीं मारा हुआ है नहीं यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता मैं मैं क्या करो, मुझे कुछ समझ रहा रहा नहीं यह नहीं अलाद यह क्या किया हमने अपने इतने बड़े मौके पर हमने दर्वाजा ही बंद कर दिया यह तो इक्का है जो दीदू की हर बाजी को खराब कर देगा उनके जीवन में दुख और दर्द के दर्वाजे खोल देगा और जितना हम अपने बहन को जानते हैं वो यह बात इस वक्त अभे को बिलकुल नहीं बताएंगे जिसे जनम दिया उसके जान लोगी क्या मैं मेरा कुन है अभे पेरा बेटा है शदा शदा आँटी जी से भात रही क्या हुआ अभे को मैं तब तक कुछ नहीं बता पाऊंगी जब तक खुद मम्मी जी और पापा जी से बात नहीं कर लेती शदा कहा को गई आँटी दी ने कुछ बताया की नहीं नहीं अभे वो तो कुछ बताने ही नहीं चाहती है नहीं कुछ नहीं कहा उनोंने मुझसे जूट बोलना तुमारी फेतर उतमें नहीं है श्रत कुछ तो है जो तुम मुझसे चुपा रही है अंटी जी आप चुपा नहीं सकते अपना दर्थ आपके चेहरे पे साफ पता चल रहा है कि आपने अपने जीवन में क्या कुछ नहीं सहा है और देखे ना हमें हम अपने घुसे में आकर आपकी मुझसे दर्वाज़ा बंद कर दिया बहुत गलत किया हमने अब हमें माप कर दीजे अंटी जी अपसे बहुत बड़ी गलती होगी हम अपनी गलती सुधारना चाहते हम आपको घर के अंदर लेके चलेंगे आप चलिए हमारे साथ चलिए नहीं बेटा उसकी कोई जरूरत नहीं है मैं यहीं ठेक हूँ बस एक पर पता चल जाए कि अभे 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 से हम आपको मिलवाएंगे ना आप बस चलिए हमारे साथ चलिए यह राज तो अब राज नहीं रह सकता दीदू देखिया ना सच पता अभे को चलेगा और भुगतेंगी आप पापा जी क्यों आप ठीक है यह लीजिए पापा जी आपको किचन नाने की क्या जरूरत थी आपको चाहे चाहिए थी तो आप मुझे बोल देते मैं बना देती देखिये अब कितना जल गया मैं ठीक हो बेटा वो तनुजा जी उस ओरत को मेरा मतलब देवयानी को देखर थोड़ा परिशान हो गए थी तो मैंने सुचा तो इंको चाह बना की पिला देता हूँ पापा जी आप एक बात पोचने थी आप उस ओरत को मतलब देवयानी जी को कैसे जानते हैं मैं सब जानते हूँ पापा जी उनोंने मुझे सब कुछ पता दिया है पापा जी मैं ये सच सिर्फ आपके मुझे सुनना चाहती मुझे किसी और की बात पर भरोसा नहीं है मुझे सिर्फ आप पर भरोसा है और अगर आप मुझे पर भरोसा करते हैं तो आप मुझे ये बताईए सच क्या है क्यार आपके तर ये आपके के साथ? प्यार करिष्टा था हमारा अतीत है वो मेरा क्या सकत्र अतीा मेरा बुल Hamm थार बुल प्यार रिचू मेरा व्हार को और वार कितना खोन खोलाओगी तुम हमारा अबने ने नहीं लाके तुम सीधी बात समाज में नहीं आती है क्या हमने कहा ना हमारे गासे दूर आओ! सेफ तमने हमें आपी शकल दिखाई है ना? को कही है? अपने चाची जी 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 रुके! देखिये ना, ये बार बार जाते जाते वापस आ जाती है! हमें तो लगता है, चाची जी, कि दीदों को ना, आप लोगों का कोई बहुत बढ़ा रास पता है! इसलिए तो ये इतनी हिम्मत दिखा रही है! रास! ये ये तुम क्या कह रहे हो? कोई रास पता है! रास, अरच, कोई यासी बात ही नहीं है! तो, तो, किसी को कुछ नहीं बता है! पता तो हमें सब है, चाची जी, और चाहें तो अभी के अभी बता के आपके पैरो तले बिच्छी हुई एहंकार की दरी खीचले! पर अभी जादा मज़ा ये देखने में ही है कि रास आप सब कब तक छुपा पाते हैं? तुम, तुम, हमें ऐसे काई को रही हो! अच्छा, तुम अभी बेहन की नाराजगी हम पे और हमारे परिवार पे निकाल रही हो, ना? बहुत मज़ा रहा होगा ना तुम्हें, ये सब तमाशा देकर! अरे तुम भार में जाओ! तमाशा तो अब शुरू होगा, हमारे सामने या हमारे बिना. और तुम, अरे तुम चाहती क्या हो? क्यों अपने मन्हूस कदम हमारे घर में रखकर फिर से हमारे घर को उजाड़ना चाहती हो तुम? नहीं तरुम जा, ऐसे कोई बात नहीं है, मैं तो वहूँ, सिर्फ आपने को एक बार देखाए। खबरतार! खबरतार जो तुम में अपने जुमान से हमारे बेटे का नाम लिया होता हो! अब यह नहीं जानते कि तुम किस इरादे से हमारे घर में फिर से आई हो! लेकिन आप यह बात बहुत अच्छे से जानते कि हम अपना घर फिर से नहीं तूटने देंगे! मिकाल जाओ यह से और बूर रहो हमारे अबैसे! यह क्या तुमाशा है? तुमाशा और आपने जो किया वो क्या था? उसे क्या कहींगे आप? जी तुमाशा भी शर्म निया यह आपजाए! आपजाए! नहीं पापजी! के अधिन यह जाओ आपजाए! आपजाए! एक बार आप मेरी बात सुननी चाहिए! क्या सुनूँ? आपने बापा की प्रेम कहाँ नहीं? उन्हीं की जुपानी उस आरत के साथ? और क्या पजगया था अरी जिन्दी की गोर बात करने के लिए? अब है तुम्हारी इसमें कोई गलती नहीं है तुम उस वारत पे तरस खागे उसे इस घर में लेकर आई थी क्योंकि तब तुम नहीं जानती थी मेरे पापा का रंगी ना तीत और अब तो तुमने सुननी है ना उन्ही के मूझ से अब सुनने समझने को रह क्या गिया है भूलो शद्धाद अब तुम जानती हो ना पापा के अतीत के बारे में भूलो तो बस आज अभी इसी वक्त विना कोई सवाल जवाब किये अब सुनने को इस वरत को इस गर से निकाल के बार फेको जिसने मेरी माँ को इतना दुख बोचा है अबे, आप पुली शानत हो जाए यह देखिये, इस वक्त उनकी हालत सच मुश बहुत खराब है मैं आप से बिंदी करती हूँ, बस कुछ दिनों के लिए हो रही हाँ पे रहने दीजिए उनकी हालत बल्कु ठीक नहीं तुम्हादी बात कराब हो गया किया वह अरत जिसने मेरी माँ कुछ दरोला है तुम उसे इस गर में लखने की बात कर रही हो अपे, मैं आपकी बात समझ दीओ, और आप नहीं शड़ा सिंद्गी बरना लोगों की भलाई करकर के उनके लिए अच्छा ही करकर के हमने सिर्फ दोखे काये है तुम नहीं समझी तो ठीक है पिर तुम नहीं निकाल सकती है नो उने इस घर से बाहर तो मैं निकालूँगा मैं उन्हें अपनी मा के घर में नहीं रहने दूँगा एक सिकिन में निमज़ाश करूँगा 35 साल पहले भी तुमने हमें बर्बार करने की कोशिश की थी और 35 साल बात भी तुम उसी इरादे से आई हो ना क्यमार के बाहर नंहीं कालूँगास गर्स में जह्चोड़ूगा मार देंगे हम तुम्हें अखर तुमने हमारे पड़िवार को और तुड़ने की कोशिश की और एक बार भी खर हम तुम्हें अपरी सिंदगी़ा उथल पूथल करने नहीं देंगे सुना तुमे तनुजा मेरा अज़ सब कोई इरादा नहीं है मैं तो सिर्फ अभी है आपकी इरादे यहां किसी को नहीं सुनने है चुपो जाओ यह घर मेरी माँ का है पर अगर मेरी माँ किसी को भी इस घर में बरदाश नहीं कर सकती है तुम मेरे रहते में उसको एक सेकिंड भी इस घर में नहीं रहने दूँगा आज की बाद अपना चेहरा हमें कभी मत निकाना भे अभे ये क्या कर रहे हैं छोड़िये डॉक्टर ने कहा है न इनकी तबे ठीक नहीं है अभी भी इनकी शेरी से कमजोरी नहीं गई है अबे अबे शद्धा कमजोर तो इसकी कहानिया है जो सुना सुना कर ये सबसे हमदर्दी लेती पिरती है इसकी आदत है नाटक करने की क्यों तुम इसके नाटक में भस रही हो ये आरत चलती फिरती धोके की दुकान है नेकिन भुआ जी मैंने डॉक्टर से खुद बात की है तो डॉक्टर ने क्या बताया आपको सारा सच और जूट बताया और हम एक बात समझ नहीं आ रही दीदू इस अजनभी औरत के लिए आप अपनी सासुमा को तकलीद दे रही है जब तुझे पूरी बात नहीं पताये की ती तो बीच में मत बोल क्या गलत पूचा की ती में जब से ये औरत इस घर में आई है मेरी माँ का रो रोके हाल बुरा है वो तुमें दिखाई नहीं दे रहा है हाँ बस इस औरत की तबियत की बहुत चिंता है तुमें हम कह रहे ना इसीने कान बरे होगे हमारी बोली चर्दा के अगर ऐसा है ना इसकी बातों में आके शद्दा सुनी सुनाई बातों में विश्वास कर रही है तो अब तो कता ही नहीं दूंगा इसे खर में अब है छोड़िए अब है क्या कर रहे है आप छोड़िए मर जाएंगी ये अरे मर जाने तुमें तुमने फिर हमारे गर में कदम रखा ना तुको हमना पुलीस को कबर कर देंगे छोड़ेंगे नहीं तुमको नहीं अब है मैं आपको इने जाने नहीं दूंगी शदा सच जानने के बाद भी तुम मुझे रोग भी गते सकती हो अब है आपने जो सुना है वो पूरा सच नहीं है और इने छोड़ी लग जाएंगी इने अटो मिझे रही अब है मैं आपको इने तुमने जाने नहीं दूंगी छोड़ी अब है तेरे पापा कार ना जाये संबंधा इस वारात के साथ और तुम चाहती हो इस गिरिवी वरत को मैं अपने घर में रखूँ अभी शदा अभी मैं बहुत गुस्ते में तुम चुपचा पीछे अट जाओ अगर तुमें मरना ही है ना तो मेरे घर की चोकड के बाहर जाके बरो अपने तंद्रे कतम मेरे घर मेरे बरिवास से दूर रखो लुक चहिए अभे वो आपकी मा है अभे वोर अपने चाहिए अभी में अपने टाम क्यां ड.: झाल झाल इन्होंने आपको जरन दिया है रभे यह औरत आपकी माँ है पौद गलत किया आपने इस घर में वापिस आकर एक माँ अपने बेटे को छोड़के कैसे जा सकती है मुझसे उमीद भी मत रखने कि मैं आपको अपनी मा का दर्जा दूँगा आप जैसी औरत के साथ एक कमरे में रहना भी में बरदाश्ट नहीं कर सकता खत्म करिए अपना ये तमाशा और तूर रही है मुझसे मेरे मुझसे माँ शब्द आप कभी नहीं सुनेंगे आप मेरी मा नहीं है अकिला रहना ही आपकी सजा है कर दो कर दो कर दो का दो कर सकता है